हेलो दोस्तों आप सभी का मेरे यूटूब चैनल स्पी बाइलोजिसर पर स्वागत है बच्चों आज हम आप लोगों को वर्च के माह के अंतरगत जितने भी दिवस मनाए जाते हैं हम उन प्रमुखों दिवसों के बारे में चर्चा करेंगे और बहुत से दिवस ऐसे होंगे जो आपको पता होंगे और बहुत से ऐसे दिवस हैं जो आप लोगों को नहीं मालुम होगा आज हम महीने वार अर्थात माव वार हम प्रतेग दिवस के बारे में चर्चा करेंगे और ये दिवस प्रतेग प्रतियोगी परिच्छाओं में अवस्य पूछे जाते हैं जैसे आए चलते हैं आपको हम देर ना करते हुए सेसन श्टार करते हैं जैसे कि एक जन्वरी को कौन सा दिवस मना जाता है तो एक जन्वरी को नव वर्थ दिवस भी मनाते हैं और तमाखु मुक्ति दिवस भी मनाते हैं तो अमूमन फेपर में ये कोश्चन जेदा पूछा जाता है कि एक तमाखों मुक्त दिवस कम मनाया जाता है तो हमारा एंसर होगा एक जन्वरी को next question है 10 जन्वरी को 200 हिंदी दिवस मनाते है question पूशेगा और अधिकांत पूशा भी जाता है question कि हिंदी दिवस कम मनाया जाता है तो हमारा answer होगा 10 जन्वरी को अगला कोश्चचन है लाल भादू स्थास्थे की पूर्ण निक्ति ठी अर्था इसमर्ट दिवस के रूप में हम 11 जन्वरी को मनाते हैं अगला कोश्चन है स्वामी व्यकान्न्द का जन्व दिवस हम 12 जन्वरी को मनाते हैं और इसी दिन को हम राष्टी यूवर दिवस के नाम से भी जानते हैं अगला कुश्चन है थल सेना दिवस भारत में थल सेना दिवस कम मनाया जाता है तो भारत में थल सेना दिवस 15 जन्वरी को मनाया जाता है अगला कुस्चन है नेता जी सुभाचंद बोष जेंत्री कम मनाई जाती है तो नेता जी सुभाचंद बोष जेंत्री तेज जनवरी को मनाई जाती है सबसे important question है राष्टी बालिका दिवस बहुत पूछा जाता है पेपरों में एक्जाम में अधिकतर प्रतियोगी परिष्चाव में पूछा जाता है कि राष्टी बालिका दिवस कम मना जाता है तो हमारा answer होगा 24 जन्वरी 24 जन्वरी को राष्टी बालिका दिवस मनाते हैं और ृष्टी 25 जन्वरी को राष्टी मतदाता दिवस मनाते हैं अगला question है है चफ़िस जन्वरी को भारती गरतन दिवस मनाय जाता है क्योंकि 26 pequ ₹1950 को हमारा गरतन बनकर तयार हुआ था है और इस दिन से पूरी तरीके से हमारा देश स्वतंत्र हो गया था और 30 जनवरी को हम सहीद दिवस के नाम से मनाते हैं इस दिन नातुराम गोर्चे के द्वारा 13 जनवरी 1948 को महत्मा गांदी की हंठ्य कर दी गई थी इसी को हम महत्मा गांदी इस्मृत्य दिवस के नाम से भी जानते हैं यह रहे जनवरी में मनाय जाने वाले कुछ दिवस अब आगे ले चलते हैं आपको फरवरी महा के प्रमुक दिवस बच्चों चार फरवरी को 20 कैंसर दिवस मनाया जाता है और इसी दिन चार फरवरी को ही चौरी चौरा कांड भी हुआ था यह दिवस भी मनाया जाता है कि वन जीव सभवसे ज़िदा पूंस्छेश जाने माला क्शन अधिकांस प्रतियोगी परिश्चन में वन जीव दिवस कम मनाते थे हैं राश्टी स्यु improving मनाते हैं पांच मार्च को अंतर राश्ट्री महिला दिवस मनाते हैं तेरी इंप्पर्टेन कोशन है आप इसको ठिक कर लीजिएगा जो कुछन है धूम्र पांनिसेत दिवस यह भी कोशन बहुत उचआ जाता है धूम्र पान्मिसेद दिवस कना जाता है तेरा मार्च को लिए करलानान की दिवस तो राश्टी ठीका कर दिवस कमना जाता है 16 मर्च को जबान की दिवस आपका कमना जाता है 21 मर्च को और सबस्वे मोज्ट इंपॉर्टन कोश्चन है जिस्व जल्द बिश्व जल्द इवस जो है 22 मर्च को मनाया जाता है अच्छा 22 मार्च को एक तो 22 मार्च हो गया एक हो गया 22 अप्रेल और एक हो गया 22 माई यह तीन जो डेट हैं इसमें तीनों बड़े जो अधिकान्स पेपरों पुछे जाते हैं और कंसिम के यादसे मार्च सिंग्रेव को फाची दी गई और फासी देने के इसी दिन उप्रच्ष में हम 23 मार्च को सहीद दिवस के नाम से जानते हैं 24 मार्च को तपेदिक दिवस मनाते हैं तपेदिक दिवस और 6 अपरेल को डांडी सत्यागरह दिवस मनाया जाता है इसी दिन ग्राम सुराध दिवस मनाते हैं 20 स्वास्थ दिवस महिला स चम्ष्विस्ता दिवस सथ अपरेल को मनाते हैं कि 10 अपरेल को जल्शंसाधन दिवस मनाते है और जurnious वाला बाँग नरसंगारहत क्ञान जो दिवस मनाया जाता है यह 13 रहा हुआ था फाहलसापंद की स्थापना भी 13 अगला कोश्च कि दाक्टर भी मांबेटकर की जंतरी फेरि इंपॉर्टेंड कोश्चन है पेपर में अधिकांत कूछा जाने रामा 18 दिन में तयार किया था और 15 अपरेल को गुरू नानक देव जन्म दिवस मनां जाता है में 16 अपरेल को महावीर जैंतरी मना जाता आ है और 17 अपरेल को विष्ट रिमो फेलिया दिवस मनां जाता है 19 अपरेल को 20 यक्रत दिवस मनाते हैं और 22 अपरेल को 20 प्रत्वी दिवस और जल संसाधन दिवस भी हम इस दिन मनाते हैं इसको नोट कर लीजिएगा आप हमने पेपर में अगला कोश्चन है 23 अपरेल को मानो एकता दिवस मनाते हैं और 25 अपरेल को विश्व मलेरिया दिवस मनाया जाता है यह भी कोश्चन आपके एक्जाम में कई बार पूछा गया है 29 पहल को अंतर राष्टी नत्र दिवस मनाया जाता है और 5 माई को अंतर राष्टी शूर्ज दिवस और विश्व एतलेटिक दिवस दोनों सहीत दुरूप से मनाया जाते है च्छै माई को अस्थमा दिवस मनाया जाता है विश्व अस्थमा दिवस यह प्रकार का रोग होता है और साथ माई को विश्व हास दिवस मनाया जाता है और सब्सक्राइब पॉंब कोस्चेन है आस्ध मई को apart co we just rуть cross त्पिक दिवस मनाया जता है कि घेर मैं को राष्टी प्रदोग दिवस मनाया जाता है निर। दिवस मनाया जाता है क्योंकि मॉडर नर्सिंग की जनक प्लोरेंस नाइट एंगल का जन्म दिवस है इसलिए इस दिन नर्स दिवस मनाया जाता क्योंकि वह एक नर्स थी 13 माई को राश्टी एक्ता दिवस मनाते हैं 15 माई को विस्व परिवार दिवस मनाया जाता है और 22 माई को विस्व जवय वित्ता दिवस मनाया जाता है ये भी कोशन आपके एक्जाम में कई बार पूछा गया है 24 माई को विस्व तपेदिक दिवस मनाया जाता है ये इस बात को भूलियगा नहीं और 27 माई को जवाल लाल नहर्यों की पुनितित थी और इसे हम इस्मरत दिवस के नाम से भी मनाते हैं 29 माई को माउंट एवरेष्ट दिवस मनाते हैं और सबसे इंपॉर्टेट कोशन है 30 माई को हिंदी पत्कार्था दिवस मनाया जाता है एक 30 माई को 20 तमाखू दिवस मनाते हैं ये भी कोशन कई बार एक्जाम में उच्छा गया है अब आए चलते हैं जून माह में मनाय जाने वाले दिवस कौन कौन से हैं एक जून को अंतर राष्टी बाल सुरच्छा दिवस और विस दुख्ध दिवस के नाम से प्रसिद्ध है और पांच जून को सबसे इमपोर्टेंट और इसमें सबसे ज़्यादा कोश्चन पूचा जाता है परियावन दिवस कम मनाया जाता है तो बच्चों याद रखिएगा कि बारा जून को विश बाल स्रम निशेद दिवस मनाया जाता है और सब्सक्राइब चौदा जून को विश रक्त दान दिवस इसको जरूर अपने नोट बुक में उतार लिजिएगा यह बहुत इंपॉर्टन कोश्चन है 15 जून को कवीर जैंतरी मनाया जाती है और 17 जून को पीता दिवस मनाया जाता है इस कोश्चन को आप अपने कापी में लिख लिजिएगा अगला कोश्चन है विशु संगीत दिवस और अंतर राश्टी योग दिवस वेरी वेरी इंपॉर्टन कोश्चन है और इसमें सबसे जाता पूछा जाता है अंतर राश्टी योग दिवस तो बच्चों घुलिएगा नहीं 21 जून को अंतर राश्टी योग दिवस मनाया जाता है इसी दिन विशु संगीत दिवस भी मनाया जाता है आगे चलते हैं और एक कोश्चन है विशु या अंतर राश्टी विद्वा का दिवस मनाया जाता है 27 जून को 20 सुमध में दिवस मनाते हैं और 28 जून को गरीबी दिवस के नाम से प्रसिद्ध है क्योंकि इसी दिन भारत के पूर्प्रदान मंत्री पीवी नर्सिंगा राव का जन्म दिवस भी है जुलाई महा के अंद्रगत आने वाले प्रमुख दिवस कौन-कौन से है भारती इस्टेडमेंग की स्थापना भी एक जुलाई को हुई थी और 4 जुलाई को स्वामी विवेका नंद इस्मित दिवस के रूप में मनाया जाता है और सबसे मुक्य कोश्चन ये भी बहुत पू जो है 5 जुलाई को 6 जुलाई को 20 जुनोसेशिस दिवस मनाया जाता है ये भी इंपॉर्टेंट है अमुमन पेपर में पूंचा जाता है नौ जुलाई को राश्टी विद्यार्थी दिवस मनाया जाता है और 11 जुलाई सबसे महा मोस्ट इंपॉर्टेंट कोश्चन है अध वस्ता और बाथ जुलाई को जरूर ध्यान में रखेगा कि मारी 造 scorp certificate Dutch ट्र। मना जाता है और है इस जुलाई को राश्टी जंड़ा अंगी करन दिवात ये कोश्चन भी अधिकांस पेपर में पूछा जाता है तेज जुलाई को बाल गंगर दर्तिवल तिलक जी का जन्म दिन होता है और उसी दिन चंसेकर आजाद महान करंतिकारी का भी जन्म दिन मनाया जाता है राष्टी प्रसारन भी इसी दिन इस्टार्ट किया गया था चालू किया गया था अगले कोश्चन में चलते हैं गोश्वामी तुलसीदाज जैंतरी कम मनाया जाती है तो गोश्वामी तुलसीदाज जैंतरी 25 जुलाई को मनाया जाती है के सब्सक्राइज कर्गिल दिवस सब्सक्राइज यपशर को मना आजाता सबूद 12 जुलाई को मना जाता सब्सक्राइज कंके आ सबक्राइज है कि विस्ट हैपेटाइटिस दिवस कम मनाया जाता है तो विस्ट हैपेटाइटिस दिवस मेरे प्यारे बच्चों ये अठाई जुलाई को मनाया जाता है और उन्ते जुलाई को विस्ट बाग दिवस मनाया जाते हैं और सबसे ज़्यादा बाग कहां पाया जाते हैं तो ये जोरम और मद्दी प्रदेश से एक कका नहीं पाहार सश्थितना किहां पारा सुद्राइव प्रसिद्ध एफ है और मुंझे टाइगर स्टेट किसे कहते हैं तो डायर स्टेट भी मद्दी प्रदेश को ही कहते हैं अगला कोश्चन है 31 जुलाई को मुंसी प्रेम चन जी की जैंतरी मनाते हैं ये प्रख्यात हिंदी के लेखक थे कभी कद गद और पद दोनों में इन्होंने अपना अभिन्य योगदान दिया है अगला कोश्चन है एक अगस्त को दिश्व इस्तन पांद दिवस मनाया जाता ह है यह भी कोश्चन इंप्वाटेंट है और कई बार को एक्जाम में पूचा भी गया है तीन अगस्त को फिर्देंप्रत्ता रोपन दिवस मनाते हैं और तीन अगस्त के बार आता है आपका मैत्री दिवस यह मनाया जाता है पांच अगस्त को 6 अगस्त को हिरोसेमिया दिवस मनाते हैं और इसी दिन 207 दिवस के नाम से प्रसिद्ध है बच्चों अमेरिका के द्वारा जापान के हिरोसेमिया नामक सहर में सबसे पहले 6 तारिक को परमाड़ बम गिराया गया था उसके बाद 9 तारिक को हिरोसेमिया और नागा साखी नागा साखी में 9 तारिक को परमाड़ बम डाला गया था जिसके कारण जापान को काफी सवाही का मंजर देखना पड़ा और धन बल और जनहान की काफी छती हुई तो अमेरिका के दोरा पूछा जाता है कि परमाड़ बम जापान पर किस दो सहरों पर गिराया गया तो पहला तो था 6 अगस्त को हिरोसेमिया पर और दूसरा 9 अगस्त को कहां पर नागा साखी पर गिराया गया था इस बात को भी आप जरूर ध्यान में रखेगा 10 अगस्त को 20 यहीनं दिवस मना जाता है और 11 अगस्त को खुदी राम बोस सहीद दिवस के नाम से भी जानते हैं कि आंकला कुस्ट एक वह कं मनाते हैं तो बार्रहा ऐक को मनाते हैं यह थिन है कई बार एक्जाम में आया है अगला कुशन है कि अंगदान दिवस कम मनाया जाता है तो अंगदान दिवस जो मनाया जाता है वो है 13 अगस्त को और 14 अगस्त को पाकिस्तान अपना सुतंता दिवस मनाता है और भारत 15 अगस्त को मनाता है सुतंता दिवस इस बात को भी ध्यान में रखेगा 15 अगस्त को भारत होतंता दिवस्तों मानता ही है साथ में बांगलादेश जो है वह अपना राष्टी सोख दिवस इसी दिन मनाता है कि क्योंकि की बांगला तेस भारत का ही परौशी बेस हिर अगलर कुश्चन हैत्त बहुत इंप्रोर्डंग स्जय और चब्विस अगस्त के दिन महिला और पुर्स को समान रूस देखने के लिए या महिलाओं को पुर्सों के पराबर भागीदारी देने के लिए इस दिन समानता दिवस मनाते हैं 27 अगस्त को बच्चों मदर ट्रेशा जैंतरी मनाया जाती हैं और 29 अगस्त को राष्टी खेल दिवस मनाया जाता है ये राष्टी खेल दिवस मेजर ध्यान चन्द जो थे उनके जम दिन पर मनाया जाता है ये भी एक बहुत पसित खिलाडी थे एक सितंबर को पोशन सप्ता मनाया जाता है एक सितंबर को देखा जाए तो पोशन सप्ता इस्टार्ट होता और ये पूरे सप्ता एक से स्ताथ तारिक तक पूरा चलता रहता है दो सितंबर को भी सुनारियल दिवस मनाया जाता है वैसे इंपॉर्टेंट नहीं या फिर भ स्वर्वपल्ली राधा केंद जी थे उनका जन्वदीन मनाया जाता है और उन्हें के जन्वदीन के उपलच में हम सिच्छक दिवस मनाते हैं अाठंघ सितम्बर को सा нрав सी बात को और यह और सितम्बर को खानद को दिवस मना जाता है इस बात को भी आप लोग ध्यान में रखीएगा अगला कोस्वकीन हरे सोला सितम्बर को सबसे महा इंपोर्टेंट महा महा मोश्ट इंपोर्टन कोश्चन है और अधिकांस पेपर में पूछा जाता है कि 16 सितंबर को ओजोन परत के संदच्छन से अंतराश्टी दिवस तो कभी कभी पूलेता ओजोन दिवस कम मनाया जाता है तो बच्चों कंफ्यूज मत होईएगा ओजो है कि अंतराश्टी दिवस 21 सितंबर को मनाते है ऑद राश्टी गुलाब दिवस जो है वह 22 सितंबर को मनाया जाता है है अग्ला स्थीब्स आप के 22 कि मनाते है और पचीज sister को 20 हुर्दय कर दिवस मना जाता है…… हो इस बात को भी आप माइंड में विठा लीजे ए अगला क को सब्सक्राइस प्रेटन दिवस 27 सितंबर को मना जाता है और मुश्ड इंपॉर्टन को आप्सटाइस ऑफ अठ्ठाइस सितंबर को मनाया जाता है जो यह कुत्य के काटने से होने वाली एक बीमारी है अगला कोश्चन है 29 सितंबर को इंस는지 मनाए जाता है और 1 एक क्टूबर को अंतराश्ट्री ब्रद दिवस मनाया जाता है सय सु पर को मामा गांदी जैंतरी दिवस मनाते हैं और इसी दिन एक महाय प्रधानमंत्री थिनका नाम था लाल भादर्चास्ती अब तक चरक्डूबर को भी सुपषउ दीवस की रूप में जाना जाता Edu और पाँच अक्टूबर को 20 सिच्छक दिवस के नाम से भी जाना जाता इसे यहां पर कंफीर्म है तो यह गाँज़ को 20 सिच्छक दिवस मना जाता लेकिन 5 सितंबर को हम सिच्छक दिवस बनाते हैं इस बात को जरूर ध्यान रखिएगा 8 अक्टूबर को वाई सेना दिवस भी मनाते हैं और 9 अक्टूबर को कासी राम जैंतरी मनाते हैं इस बात को भी आप लोग ध्यान रखेगा और सबसे important question अब आया है 11 अक्टूबर को कि अंतराश्टी वाल का दिवस का मनाया जाता है 12 अक्टूबर को कोलंबस दिवस मनाया जाता है बच्चों ये कोलंबस कौन था कोलंबस वही बैग्यानिक था या वही बैग्ति था जो निकला था भारत की खोच करने के लिए लेकिन इसने खोच कर डाली एक नई दुनिया की किसकी एक नई दुनिया की और वो नई दुनिया कौन है जिसे हम आज उत्तरी अमेरिका के नाम से जानते हैं उसे ही नई दुनिया कोलंबस ने नाम दिया था बच्चों कोलंबस जो था वह उन्नीस चौदा सो बानवे में अपनी आत्रा इस्टार्ट की थी और पहुंच गया था अमेरिका के टट पे भारत को खोचते-खोच तो उसको मालूम नहीं था कि यह भारत है या अमेरिका है तो उसको कुछ भी नहीं पता था और तब उन्होंने उसका नाम क्या दिया था नई दुनिया तो एक कोश्चन भी पूंचा जाता है कि नई दुनिया की खोज किसने की तो मारा एंसर होगा कोलंबस ने की और उसके जो था इन्होंने भारत की खोच कि थी पूछे का में तो इस बात को आप माइंड में रखेगा बला कोश्चन ही विशुद्रश्टी दिवस कम मना जाता है तो विशुद्रश्टी दिवस 13 अक्टूबर को मना है जाता है और महां इंपॉर्टेंट यहिंपॉर्टेंट को कुश्चन हैंं बहुत अच्छा कोस्टन है कि हिंदी दिवस को मना convergence म買 और जाता है और विस्ट मानक दिवस इसी दिन मनाया जाता काना राष्टी उद्यान दिवस कम मना जाता है तो काना राष्टी उद्यान चुछ 16 अक्टूबर मना जाता है और यह है कहां पर यह हमारे मद्ध प्रदेश में इस्थित है कि अगञा कुश्यन है विख्ष्ष्ष पोलियो दिवस ये भी कुश्चन कई भार पेपर हुआ अ kuv पूशा गया है तो 24 अक्टूबर को 20 पोलियो दिवस मना जाता है तो बच्छों 20 सुमें मित बैता दिवस 30 अक्टूबर को मनाया जाता है बच्छों मित बैता का मतलब है कि फाल्तू के खर्चों से बचना फाल्तू का बै ना करना जितना आँ सकता हो उतनी बै करना चाहिए ताकि हमारे इंकम की जो इस्थिती है वो समान बनी रहे और 31 अक्टूबर को गानी जैंतरी इंद्रा गानी की पुनितिती मना जाती है और इसी दिन सरदार बल्लब भाई पटेल की जैंतरी भी मना जाती है और इसी लिए 31 अक्टूबर को एकता दिवस के नाम से भी जाना जाता है संकल्क दिवस पूच ले तो भी 31 स्टूबर ही आप ठिक लगाईएगा एक नौबर को अंतराश्टी रेट क्रास दिवस मना जाता और ये एक तारिक से लगा के 7 तारिक तक चलता है और 7 नौबर को सिसू सुरच्छा दिवस मनाते हैं और 7 नौबर को ही कहिंचा जागरुकता bolas w Hai करे pre-m forecast अगरा कोश्चन थे कंतरesian कि 11 नौबर को राष्टी सीच्छा दिवस मनाते हैं और इसे दिन राष्टी फाइलिया दिवस भी मनाया जाता है तो दिन-ध 11 नौंबर अगला कोश्चन है राष्टी पच्छी दिवस कम मनाया जाता है तो राष्टी पच्छी दिवस 12 नौंबर को मनाया जाता है यह दिवस सलीम अली के जन्म दिवस पर मनाया जाता है सलीम अली एक पच्छी बैज्ञानिक थे जो पच्छियों के बारे में गहन अध्य किया करते थे इनी के जमने दिवस पर राष्टी पच्छी दिवस मनाया जाता है कि अगला कोशन है बहुत पूंचा जाता है कि बाल दिवस कम मनाया जाता है तो बाल दिवस बच्चों 14 नवंबर को मनाया जाता है और विस मदमें दिवस भी इसी दिन 14 नवंबर को मनाया जाता है मदमें क्या होता है मदमें बच्चों इंसुलिन की कमी से होने माला एक रोग होता है जिसे हम इंगलिस में डाइबिटीज कहते हैं इंसुलिन जो हार्मोन होता है वह अगन्यासे से सरावित होता है अगन्यासे के बीटा कोशिकाओं से सरावित होता है और अगन्यासे में तीन बुक्ती से जो एंसूलिन हर्मोंस रावित होता है अगला कोश्चा ने मनाया जाता है इस बात को भी ध्यान में रखेगा और कई बार ये कोश्चन पूछा गया है कि 20 सौचाले दिवस का मनाया जाता है तो बच्चों 20 नौंबर को याद रखेगा कि 20 सौचाले दिवस मनाया जाता है 24 नवंबर को गुरु तेज बहादूर का सहीदी दिवस मनाते हैं इस कोश्चन को कई बार एक्जाम में पूछा गया है 26 नयुवंबर 27 जूंबर 23 दिवस30 को मनाया 408 करें 26 दिवस30 करूयен z Lif НА Пока 26 मनाया जाती थिन हमारा राश्टि सम्हथार्ष धिवस30 दिवस30 कर इस दिन हमारा राष्टी-ऌमजास Jas Saraya मनाया जाता है एड्स जो एड्स होता है यह एक लाइलाज बिमारी है एक खतनाग बिमारी है ए आई डी एस और इसका फुल फाम होता है एसे एक क्वाइड आई से इम्नोड डी से डिफिसेंसी इससे सिंड्रोम एक क्वाइड इम्नोड डिफिसेंसी सिंड्रोम तो बिस एड् दिसंबर को मनाया जाता है इस बात को जरूर याद रखिएगा डॉक्टर रादयन प्रशातर जैंत्री कि तीन दिसंबर को मनाया जाता है और यई वह हुई थी तोनिasoon 84 क दिन कहुदा था और तीन दिचंबर को ऊए। यह दो क्यों करांज चाहर और तो पुछा जाता है और जाता कि भॉपाल और मने लिक हुई थी कर दो बच्चों समीधान दिवस कम मना जाता है ना दिवस जो है पांठ दिसंभर करमाया जाता और सौध Πार्विस दिसंभर को इस बात को भी आप लोग यादग रखेगा है युनिसेव sû तक मना जाता याता ग्हारा दिसंभर को यूनिसेव मना जाता है और सबसे इंपॉर्टन कोश्चन एक और है लाश्ट में कि 15 दिसंबर को सरदार पटेल कि इसमत दिवस मनाया जाता है अगला कोश्चन है 22 दिसंबर को राष्टी गणित दिवस मनाया जाता है इस बात को भी आप लोग ध्यान रखेगा यह रामा नुजन इसमत सब्चांब्न कोश्चन है चोधरी चाण सुँग संग के उन्व मंनाते हैं और कियो सब्से और कियो उच्कारमाय के लिए और तो 24 डिसंबर को राष्ट्रिव भह्त्ता दिवस मनाते है ये पूछा जाता है कोश्टे डिवस कब मनाये जाता है तो मनाये जाता है इस बात को विध्यान में रखिएगा कि 15 कि किसमश दे मलाखे जाता है और इसी दिन कि गुड़ गवर्नेस डे के नाम से भी हम जानते हैं तो कब 25 दिसम्मर को किसमस डे बनाते हैं और बच्चों मुझे आसा है कि आप लोगों को आज का सिसन समझ में आया होगा और पसंद भी आया होगा आप लोगों से एक रिकेश्ट है कि आप मेरे चैनल SP Bailogy Sir को आप सेर कीजिए लाइक कीजिए और कमे वीडियो चाहिए यह भी मैसेज करके हमें बताइए और हम कोशिश करेंगे कि आपकी जो भी टॉपिक होगा हम उसको जल से जल आपके सामने लाएंगे और इसी के साथ मैं आज आज सब लोगों से विदा लेता हूँ अगले नेक्ट वीडियो लेकर हाजिर होगा तब तक क के लिए जै हिंद